स्वागत है Kaizen Innovation यूट्यूब चैनल में। और आज हम डिस्कस करेंगे कि टेलीग्राम ऐप के अंदर हम कैसे theme को क्रिएट कर सकते हैं, कैसे theme के अंदर डिफरेंट कलर बैकग्राउंड हम कैसे सेट कर सकते हैं, उसको हम कैसे एक्सपोर्ट कर सकते हैं, उस theme को हम कैसे डिलीट कर सकते हैं। और साथ में ही साथ अगर कुछ प्रॉब्लम हो जाए, कुछ समझ में ना आए तो हम जो पहले वाली theme होती है बाय डिफ़ॉल्ट टेलीग्राम के अंदर, उसको हम रीसेट कैसे कर सकते हैं, इन सभी टॉपिक के बारे में हम आज डिस्कस करेंगे हमारे इस वीडियो में। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज का नया ये एक इंटरेस्टिंग वीडियो। तो सबसे पहले चले जाते हैं हम हमारे टेलीग्राम ऐप के अंदर। यहाँ पे हम आ गए हैं हमारे टेलीग्राम ऐप के अंदर। और दोस्तों ये वाला यहाँ पे जो ऑप्शन देखने को मिल रहा है वहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे, यहाँ पे सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे दोस्तों, यहाँ पे स्क्रॉल करके नीचे जो दिखाई दे रहा है चैट सेटिंग, वहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप वहाँ पे क्लिक करोगे दोस्तों तो यहाँ पे हम चैट सेटिंग में आ गए हैं। अब हम क्रिएट करेंगे यहाँ पे एक theme, ठीक है। तो यहाँ पे जो थ्री डॉटेड दिखाई दे रहा है उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे क्रिएट ए न्यू theme लिखा हुआ आ रहा है, ठीक है। तो हम जहाँ यहाँ पे क्लिक कर देते हैं new colour theme, create a theme. हम theme पे जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पहले theme का नाम देना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं जस्ट डाल देता हूँ टेस्ट वन करके, ठीक है। यहाँ पे क्रिएट कर देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे theme हो गया है क्रिएट। यहाँ पे देख, आप दोस्तों देख सकते हो यहाँ पे टेस्ट करके ये theme आ गया है और ये सिलेक्ट है, ठीक है। तो सबसे पहले हमें करना पड़ेगा कलर सेट। तो यहाँ पे जस्ट मैं क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं कोई भी यहाँ पे कलर लेके यहाँ पे आप अपनी मर्जी के हिसाब से कलर सेट कर दे। दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे पीछे भी पूरा ये पूरा रिफ्लेक्ट हो रहा है, ठीक है, ठीक है। चलो मैंने यहाँ पे ये वाला ले लिया, ठीक है। और सेव पे मैंने क्लिक कर दिया, सेव theme, ठीक है। ये इतना हो गया, ठीक है। आप फॉन्ट की साइज़ भी आगे पीछे कर सकते हो। यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट 16 होता है, आप 18 20 आपके अकॉर्डिंग आपके आइज़ में जो भी एडजस्ट होता है उसके हिसाब से आप सेट कर सकते हो। अभी मैंने आपको बताने के लिए 20 सेट कर दिया है, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो इस it is रहेगा। फिर आपको क्या करना है, यहाँ पे चेंज चैट बैकग्राउंड उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे सिलेक्ट फ्रॉम गैलरी, मतलब आपके मोबाइल से भी कोई पिक उठा सकते हो, यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट दिया हुआ है तो हम यहीं का ही यूज़ करते हैं। तो चलो हम ये यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। तो ये इस तरह से कम्प्लीटली लोड हो गई। इसको आपको ब्लर पे सेट करना है या मोशन वाले पे सेट करना है, ठीक है। तो वो सब यहाँ पे ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। हमें ब्लर प्लस मोशन कर दिया, यहाँ पे सेट बैकग्राउंड पे कर दिया है, ठीक है। ये यहाँ पे सेव हो गया है, ठीक है। अब हम चलते हैं कि जो हमने चेंजेस किए हैं वो दिखाई दे भी रहे हैं कि नहीं दिखाई दे रहे। हम बैक आ जाते हैं। यहाँ पे मेरा एक फ्रेंड है दोस्तों, आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने फॉन्ट भी बड़ा हो गया है, ब्लर भी हो गया है कम्प्लीटली। यहाँ पे पूरा इस तरह का हमको इंटरफेस देखने को मिल रहा है, हमारा theme का कलर भी आ रहा है। इस तरह से आपके अकॉर्डिंग आपके रिस्पेक्टिव हॉबी के हिसाब से या रिस्पेक्टिव आपके नेचर के हिसाब से आप theme क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। हम बैक आते हैं, यहाँ पे सेम प्रोसेस सेटिंग में आ गए, चैट सेटिंग में। अब बात आती है कि इसको डिलीट करने की। तो दोस्तों अब यहाँ पे मैं क्लिक करके रख सक क्लिक करके रखेंगे तो हमें इतने सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। आप नेम भी एडिट कर सकते हो, आप एक्सपोर्ट भी कर सकते हो, आप शेयर भी कर सकते हो। मेरे केस में मेरे को डिलीट करना है तो जस्ट डिलीट पे क्लिक करूँगा तो ये डिलीट पे कर दिया तो ये ऑटोमेटिक डिलीट हो गई है, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ ये हो जाता है, मतलब कुछ प्रॉब्लम आती है, आपको समझ में नहीं आता, तो करना क्या है, सिंपल यहाँ पे थ्री डॉट उस पर क्लिक करना है और यहाँ पे रीसेट टू डिफ़ॉल्ट करोगे तो जैसा आपका theme था, are you sure to want to reset, reset the text size and colour setting, सब कुछ रीसेट, तो इस रीसेट पे करेंगे तो ऑटोमेटिक देखो आप दोस्तों देख सकते हो यहाँ पे मैसेज सेटिंग मैंने 20 किया था, 16 हो गया। जो भी कलर जैसे भी होगा, जिस हिसाब से जो डिफ़ॉल्ट सेटिंग होगी वो बाय डिफ़ॉल्ट आ जाएगी। इस तरह से आप इसके अंदर आप theme बना भी सकते हो, डिलीट भी कर सकते हो, सेट भी कर सकते हो और साथ में रीसेट भी कर सकते हो। अगर कुछ भी समझ में ना आए, किसी भी तरह की परेशानी हो तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। हमारे वीडियो के कमेंट बॉक्स में डाल दीजिएगा, हम ज़रूर से आप लोगों की मदद करेंगे। हेल्प करते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। So thank you guys to watching my video, bye, take care. मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ।